Ranjana के kitchen से आज की रेसिपी है घर पे पनीर कैसे बनाएं। तो पनीर बनाने के लिए चाहिए 1 लीटर दूध, 2 टीस्पून दही और थोड़ा 2 टीस्पून vinegar. तो हम लोग गैस को जलाएंगे। उसमें हमने बर्तन चढ़ाया है। अब दूध को फाड़ के उसमें डालेंगे। ऐसे उबाल आने तक गरम करेंगे। देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब इसमें हम लोग धीरे धीरे गैस धीमा करेंगे और दही को मिलाएंगे। अब इसे हल्का हल्का मिक्स करेंगे। अब इसमें 2 चम्मच vinegar मिलाएंगे। देखिए हमारा पनीर फटना शुरू हो गया है। अब थोड़ा सा इसको चलाएंगे, गैस को तेज करेंगे और थोड़ा देखिए हमारा पनीर फटने के लिए तैयार हो गया और ये हमारा पनीर फट गया है। देखिए हमारा दूध फट के तैयार हो गया। अब गैस को बंद करेंगे और इसे थोड़ी देर रेस्ट करने देंगे या ठंडा होने देंगे। देखिए हमारा फटा दूध ठंडा हो गया है। अब इसे छानेंगे। छानने के लिए चाहिए एक कॉटन का कपड़ा। मैंने एक कॉटन की हैंकी ली है। ये हैंकी बिल्कुल नई है, यूज की हुई नहीं होनी चाहिए। अब हम लोग पनीर को छानेंगे। तो इसमें हम पनीर को डालेंगे। फटे हुए दूध को आप छानेंगे। देखिए हमारा दूध छन गया है। अब इसको अलग कर लेंगे। अब इसे फिर फैलाएंगे और इस पर ठंडा पानी डालेंगे। ठंडा पानी डालने से ये हमारा पनीर अच्छे से सॉफ्ट और ठंडा पानी डालेंगे। देखिए ठंडा पानी धो के अब इसे अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। हाँ, इसको अच्छे से निचोड़ लिए हैं। अब इसे मैंने थोड़ा पूस करके फैला लिया है। अब इसको किसी बर्तन पे रखिए। उसके ऊपर से आपके घर में जो भी है, मैंने अपना चकला डाला है, उसके ऊपर से कुछ हैवी वेट उस पर रख दीजिए और इसे 10 मिनट आधा घंटा के लिए छोड़ दीजिए। 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब हम अपने पनीर को चेक करेंगे। इस चेक करने के पहले अपना वेट हटाएंगे और देखेंगे पनीर हमारा तैयार हुआ है कि नहीं।
देखिए हमारा पनीर बनके बिल्कुल रेडी है। ये हमारा पनीर बनके तैयार हो गया है। अब इसे फ्रिज में रखेंगे। ये बिल्कुल हेल्दी एंड टेस्टी पनीर है, ये बिल्कुल फ्रेश है। इसे हम एक वीक तक स्टोर कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। ये पनीर बनाने के लिए जो दूध फाड़े हैं वो बचा हुआ है, इसे हम फेंकेंगे नहीं। इसका बेनिफिट आपको अगले वीडियो में हम ज़रूर बताएंगे। आपको मेरी घर पे बनाई हुई पनीर की हेल्दी एंड टेस्टी paneer की recipe कैसी लगी, आप इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें और आपको नई वीडियो कोई देखनी है तो उसके लिए भी कमेंट करें।
Ranjana के kitchen से चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।